Hello friends, welcome my YouTube channel exam for you. So guys, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आपका SSC MTS हवलदार का एग्ज़ाम होने वाला है 2 मई 2023 का फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे विद फैक्ट्स के साथ। हम आपको हर एक ANALYSIS, हर एक वीडियो हम आपको कराते हैं, तो हम आपसे 100% गारंटी के साथ बताते हैं कि आपको अगली शिफ्ट में इनमें से 2 से 3 क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी 384,000 किलोमीटर। हम आपको विद फैक्ट्स के साथ पढ़ाते हैं और 100% गारंटी देते हैं कि आपको नेक्स्ट शिफ्ट में इसमें से 3 से 4 क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। और अभी स्टूडेंट्स का कमेंट आया था, सर आपने ऐसी वीडियो बनाई हूबहू 4 से 5 क्वेश्चन हमें इस शिफ्ट में मिले हैं, इसलिए आप जल्दी से जल्दी हमारा नेक्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम होने वाला है, आप जल्दी से जल्दी सेकंड शिफ्ट की वीडियो ज़रूर डालें या आप फुल ANALYSIS फर्स्ट शिफ्ट का डाल दें, जिससे हमें फ़ायदा हो कि कौन कौन से क्वेश्चन आए हमें देखने को मिले। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन जरूर कर ले, जिससे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन एक ग्रह नहीं है? यह है चांद। चंद्र ग्रहण किस स्थिति में होता है? यह होता है आपका पूर्णिमा। चंद्र ग्रहण कब लगता है? यह लगता है जब पृथ्वी और चंद्रमा आपस में बीच में आ जाते हैं। गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? यह पुष्कर यानी राजस्थान। सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? ये आपका बुध। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। मछलियां अपना सांस किसकी सहायता से लेती है? यह गल्फ गलफड़ों की सहायता से। भारत में प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? ये थी सरोजिनी नायडू। ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय। ये आपके हिस्ट्री से संबंधित भी पूछे गए, साइंस से भी, जीके से भी, करंट अफेयर से भी। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? डॉक्टर विक्रम साराभाई। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस। बक्सर का युद्ध कहाँ हुआ था? ये हुआ था 1764 ईस्वी में।
फ्रेंड्स, ये आपका SSC MTS 1ST shift 2 MAY 2023 का EXAM ANALYSIS है, इसलिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। आपको सेकंड और थर्ड शिफ्ट में ज़रूर देखने को मिलेंगे क्वेश्चन इसमें से 3 से 4। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ? अमृतसर 1919 ईस्वी में। सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह। भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा कौन सी है? Red Cliff. ये तीनों इत-, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम आपको 100% रियल क्वेश्चन कराते हैं, इस बात का आप जरूर ध्यान रखें। हम कोई झूठ या अफवाह नहीं फैलाते या फेक वीडियो नहीं बनाते। हम, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आप हमें सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें वो अधिक से अधिक प्यार दे जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे वीडियो बनाने के लिए। माउंट एवरेस्ट पर 2 बार चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? ये है संतोष यादव। वॉकिडम, वास्को दा गामा भारत का आगमन कब हुआ? तो ये हुआ 1498। सिख, सिख धर्म के संस्थापक कौन माने जाते हैं? ये है गुरु नानक देव। नेक्स्ट, भारत का स्विट्जरलैंड किस राज्य को कहा जाता है? कश्मीर को। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? यह है अमृतसर। इसे हम गोल्ड, गोल्डन टेम्पल भी बोलते हैं। कभी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाए स्वर्ण मंदिर किसे कहते हैं, इंग्लिश में हम गोल्डन टेम्पल कहते हैं। इस बात का जरूर ध्यान रखें, गोल्डन टेम्पल और स्वर्ण मंदिर एक ही, एक का ही नाम है। तो ये आपका अमृतसर। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? ये है पुर्तगाल। नेक्स्ट, भारत में मानसून सबसे पहले कहाँ आता है? केरल के, केरल राज्य में जून के प्रथम सप्ताह में। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस स्थान पर हुआ था? बोधगया। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. तो फ्रेंड्स, ये था आपका आज का SSC MTS 2 MAY का 1st shift का EXAM ANALYSIS। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे आप लाइक करें, शेयर करें और EXAM 4U channel को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नेक्स्ट शिफ्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।